जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही है कि प्रधानमंत्री आवास योजना 2025 के अंतर्गत ऑनलाइन ही आवेदन होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो आप लोगों को किस तरह से घर बैठे ही अपने मोबाइल फोन के माध्यम से इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना है, इसमें आपके कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, कौन-कौन सी पात्रता रहने वाली है, A to Z complete information आपको देने वाला हूं। अगर आप इस वीडियो को देख करके अपने फॉर्म को ऑनलाइन करेंगे तो आपका जो फॉर्म है बिना किसी गलती के सबमिट हो जाएगा और आप लोगों को गवर्नमेंट की तरफ से मकान बनवाने के लिए ढाई लाख रुपए दिए जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट ही इस वाली वेबसाइट पर आ जाएंगे और यहाँ पर आप लोगों को PM Awas Yojana से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। अब आप लोगों को यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आ जाना है। यहीं से आप लोग ये भी चेक कर सकते हैं कि इसमें आपके कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, आपकी इस योजना के अंतर्गत क्या-क्या पात्रता रहने वाली है और इसमें आपको कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है। सबसे नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है इंपॉर्टेंट लिंक्स, और इसके जस्ट नीचे ही आपको Website Link के सामने क्लिक here वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद में आप लोग प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी की ऑफिशियल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन है यहाँ पर अप्लाई फॉर PMAY और दूसरा ऑप्शन है PMAY scheme guidelines. तो अगर आप चाहें तो यहाँ पर स्कीम की गाइडलाइंस को भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आप लोगों को यहाँ पर डायरेक्ट ही अप्लाई करने का प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो आपको सबसे पहले वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को ऊपर की साइड में थ्री डॉट पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है apply for PMAY U 2.0। तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह से आप लोगों के सामने इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे। यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा क्लिक टू प्रोसीड, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद में आप लोगों के सामने डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड का पूरा पेज आ जाएगा। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले तो आवेदक के पास में आधार कार्ड होना चाहिए। इसके बाद में यहाँ पर परिवार के सदस्यों का आधार कार्ड होना चाहिए। इसके बाद में यहाँ पर आवेदक के सक्रिय बैंक खाते का विवरण, बैंक खाते में आप लोगों का बैंक अकाउंट लगेगा, बैंक का नाम, शाखा का नाम, आईएफएससी कोड और आपका जो बैंक अकाउंट है ये आधार कार्ड से भी जुड़ा हुआ होना चाहिए। इसी के साथ में यहाँ पर आपके पास में आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए और इसी के साथ में जिस भी भूमि पर आवास आप लोग बनाना चाहते हैं तो उस भूमि के दस्तावेज भी होने चाहिए। भूमि के दस्तावेज में आप लोग अपनी ज़मीन का बैनामा भी लगा सकते हैं। देन इसके बाद में प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ से आप लोगों को अपनी एलिजिबिलिटी को चेक कर लेना है। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको अपनी एनुअल इनकम को एंटर करना है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को सिलेक्ट करना है, तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन है बीएलसी, इसके बाद एएचपी और आईएसएस। तो अगर आपके पास में खुद की ज़मीन है और आप लोग उस पर आवास बनाना चाहते हैं तो आपको पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसी के साथ में अगर आप लोग प्लॉट को खरीद कर आवास बनाना चाहते हैं तो आपको सेकेंड नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर आप लोग कहीं से भी लोन लेकर के आवास को बनाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर तीसरे नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो जैसा कि हमने पहले नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया, इसके बाद में यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन मिल जाएंगे कि आपके पास में कहीं पर भी इंडिया में मकान अपना खुद का है या फिर नहीं है, तो हमने यहाँ पर नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद में क्या आपको पहले कभी PM Awas Yojana का लाभ मिला है? अगर मिला तो आप येस करेंगे तो आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर भी हमने नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया। देन इसके बाद में एलिजिबिलिटी चेक वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा, कंसेंट आधार ऑथेंटिकेशन। अब यहाँ पर सबसे पहले अपने आधार नंबर को एंटर करना है। आपके आधार कार्ड में जो भी नाम है उस नाम को यहाँ पर फिल करेंगे। यहाँ पर एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस पर आपको टिक लगाना है और इसके बाद में जनरेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर आपको फिल करना है, देन सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद में अभी आप लोग देख सकते हो हमारे सामने PM Awas Yojana शहरी 2.0 में ऑनलाइन अप्लाई करने का पूरा फॉर्म कुछ इस तरह से ओपन होके आ चुका है। अब सबसे पहले तो यहाँ पर जो पहले नंबर वाला ऑप्शन है ये आपका ऑटोमेटिक ही फिल रहेगा। यहाँ पर आप लोगों को आवेदक के नेम को भी फिल करने की ज़रूरत नहीं है। आवेदक का नाम और आधार नंबर ये ऑटोमेटिक ही फैच हो जाएगा। अगर आपके पास में पैन कार्ड अवेलेबल है तो यहाँ पर पैन कार्ड नंबर दे सकते हैं, अगर नहीं है तो आपको इसे खाली ही छोड़ दें। इसके बाद में आप लोगों को इस कैलेंडर के माध्यम से आवेदक की डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है और डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करने के बाद में एज ऑटोमेटिक ही कैलकुलेट होके आ जाएगी। और यहाँ से आप लोगों को जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है। देन इसके बाद में यहाँ पर वैवाहिक स्थिति आपको बतानी है कि आप मैरिड हैं या फिर अनमैरिड। नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को अपने पिताजी का नाम एंटर करना है। जो भी उनके आधार कार्ड में नाम है सेम टू सेम नेम यहाँ पर आप लोगों को फिल करना है और यहाँ पर आप लोगों को पिताजी के आधार कार्ड नंबर को भी एंटर करना है। इसी के साथ में अपनी माताजी का नाम यहाँ पर आपको फिल करना है और माताजी के आधार कार्ड नंबर को यहाँ पर एंटर करना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को रोजगार की स्थिति बतानी है तो सिलेक्ट एम्प्लॉयमेंट स्टेटस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप किस प्रकार का रोजगार करते हैं वो आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को आवेदक का व्यवसाय बताना है। इसके बाद में यहाँ से आप लोगों को शैक्षिक योग्यता बतानी है और इसके बाद में आपके परिवार की जो कैटेगरी है वह ऑटोमेटिक ही सिलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद में यहाँ पर क्या परिवार के पास भारत में कहीं पर भी पक्का मकान है या फिर नहीं, तो ये हम पहले ही सिलेक्ट कर चुके हैं कि नहीं है, इसलिए ऑटोमेटिक ही सिलेक्ट हो चुका है। जो आपके फैमिली की इनकम है वो भी ऑटोमेटिक ही आ चुकी है जो भी हमने फिल की थी। अब यहाँ पर आप जो भी इनकम फिल करेंगे तो आपके इनकम सर्टिफिकेट पर जितनी भी इनकम है उसी इनकम को आप लोगों को यहाँ पर फिल करना है। अगर आप कोई अलग इनकम अपनी तरफ से फिल करेंगे तो आपका जो फॉर्म है वह रिजेक्ट हो सकता है। अब यहाँ पर आप लोगों को अपने इनकम सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और फाइल को सिलेक्ट करके अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ से आप लोगों को अपने धर्म को सिलेक्ट करना है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई।
और इसके बाद में यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, यहाँ पर कुछ स्कीम्स दी गई हैं जैसे कि पीएम विश्वकर्मा योजना या फिर पीएम स्वनिधि योजना। तो अगर इनमें से किसी भी योजना का लाभ आपको मिला है तो यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, नहीं तो आपको नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ से आप लोगों को अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट करना है। और इसके बाद में यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आप शहर या फिर शहर से बाहर रहते हैं, तो यहाँ पर यस या नो में आपको सिलेक्ट करना है। अब आप लोगों को यहाँ पर अपने कंप्लीट एड्रेस को फिल करना है, जिसमें कि यहाँ पर दो एड्रेस फिल करने हैं, एक आप लोगों का वर्तमान पता, दूसरा स्थायी पता। तो ऊपर वाले कॉलम में आप लोगों को अपने वर्तमान पता को फिल करना है और नीचे वाले कॉलम में आपको स्थायी पता को फिल करना है। सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को अपने हाउस नंबर या फिर फ्लैट नंबर का नाम फिल करना है। यहाँ पर गांव गली मोहल्ले का नाम फिल करना है। इसके बाद में यहाँ से आपको स्टेट का नाम सिलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में यहाँ से सिटी का नाम सिलेक्ट करना है, आपके एरिया का जो पिन कोड है वो यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपनी ईमेल आईडी को फिल करना है। अगर ईमेल आईडी नहीं है तो आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। कुछ नीचे की साइड में आएंगे। अब आप लोगों को यहाँ पर आवास निर्माण स्थल का पता, यानी कि जिस भी ज़मीन पर आप लोग आवास बनवाना चाहते हैं तो वह ज़मीन कहाँ पर है, तो उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर फिल करना है। जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पर फ्लैट नंबर फिल करेंगे, गांव गली मोहल्ले का नाम फिल करेंगे, स्टेट सिलेक्ट कर लेना है, डिस्ट्रिक्ट, इसके बाद सिटी का नाम और अपने एरिया के पिन कोड को एंटर करना है। मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना है और ईमेल आईडी अगर है तो डाल सकते हैं, नहीं तो छोड़ देना है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको भूमि के दस्तावेज को भी अपलोड करना पड़ेगा, तो यहाँ पर आप लोगों को चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपकी जो भी ज़मीन है उसके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उन्हें भी आप लोगों को यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। और इसके बाद में आपको बताना है कि आप वर्तमान शहर कस्बे में कितने वर्षों से रह रहे हैं, तो आपको सिलेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप लोगों को ईयर को सिलेक्ट कर लेना है। अब आप लोगों को यहाँ पर वर्तमान घर का स्वामित्व कौन है वो आपको बताना है। जैसे कि अभी आप लोग जिस भी घर में रहते हैं तो क्या वह घर खुद का है या फिर किराए पर आप लोग रहते हैं। इसके बाद में यहाँ पर आप लोगों को नीचे की साइड में अपने परिवार के सभी फैमिली मेम्बर की डिटेल को फिल करना है। अब फैमिली मेम्बर की डिटेल में सबसे पहले तो उस परिवार के सदस्य का नाम फिल करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। यहाँ से आप लोगों को रिलेशनशिप सिलेक्ट करना है कि जिसके भी नाम से अप्लाई कर रहे हैं उससे इस फैमिली मेम्बर का क्या रिलेशनशिप है। इसके बाद में यहाँ से आप लोगों को जेंडर सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर एंटर करना है। इसके बाद में यहाँ से ऑक्यूपेशन को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपका एक फैमिली मेम्बर ऐड हो जाएगा। इसी तरह से आप लोग जितने भी फैमिली मेम्बर ऐड करना चाहते हैं उनकी डिटेल फिल कर सकते हैं। अब आप लोगों को यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट की डिटेल को फिल करना है, जिसमें कि सबसे पहले अकाउंट नंबर एंटर करेंगे, दोबारा से अकाउंट नंबर एंटर करेंगे और इसके बाद में यहाँ पर आईएफएससी कोड एंटर करके गेट बैंक डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपका जो बैंक शाखा का नाम है और बैंक का नाम है ये दोनों ऑटोमेटिक ही आपके आईएफएससी कोड से फैच होकर आ जाएंगे।
कुछ नीचे की साइड में आएंगे, दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, यस और नो। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, यहाँ पर कुछ योजनाएं दी गई हैं, जैसे कि यहाँ पर अगर आप लोगों को आयुष्मान भारत योजना का लाभ मिल रहा है, या फिर आपको पीएम उज्ज्वला योजना का लाभ मिला है, या फिर आप लोगों को यहाँ पर पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का लाभ मिला है, तो इनमें से किसी भी योजना का लाभ अगर आप ले रहे हैं तो आपको यस करना है। अगर किसी भी योजना का लाभ नहीं मिला तो आपको नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इतनी सभी कुछ इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शन आ जाते हैं। पहला ऑप्शन है सेव, दूसरा प्रीव्यू, तीसरा कैंसिल यानी कि रद्द। तो आपको सबसे पहले तो यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। देन इसके बाद में प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपने अपने फॉर्म में जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन को फिल किया था वह सारी कुछ इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। अगर सब कुछ सही है तो आपके सामने फाइनल सबमिट का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोगों को अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देना है। जब आप लोग यहाँ से अपने फॉर्म को सबमिट कर देंगे, इसके बाद में इसका जो वेरिफिकेशन है वह स्टेट लेवल पर किया जाएगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर किया जाएगा और आपका जो फॉर्म है जैसे ही अप्रूव हो जाता है इसके बाद में आप लोगों का जो नाम है वह PM Awas Yojana new list 2025 में ऐड कर दिया जाएगा। और इसका जो लाभ है वो आप लोगों को इस ईयर तो नहीं मिलेगा, आप लोगों को 2025 में इस योजना का लाभ मिलने वाला है। आप चाहें तो ऑनलाइन ही इसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। सो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही PM Awas Yojana के अंतर्गत ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। इस फॉर्म को फिल करने में कोई भी अगर आप लोगों को प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं।